नमस्कार, स्वागत है आप सभी का साहित्य ज्योति। आज हम लोग आचार्य विनोबा भावे जी द्वारा रचित श्रम की प्रतिष्ठा नामक रचना को देखेंगे, इसके सारांश को पढ़ेंगे एवं साथ ही साथ इस पाठ से संबंधित कुछ बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे तथा इसके बाद वाली वीडियो में हम लोग इसी पाठ से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न तथा पाठ से संबंधित व्याकरण यानी कि भाषा बोध के प्रश्न को देखेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम इस पाठ के सारांश को पढ़ेंगे। जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं, यहाँ एक व्यक्ति आपको श्रम करता हुआ यानी कि मेहनत करता हुआ दिखलाई देता है। आचार्य विनोबा भावे जी ने अपनी इस रचना में श्रम यानी कि परिश्रम, मेहनत के महत्व को दर्शाया है। तो आइए इसे पढ़ते हैं। सर्वप्रथम हम पाठ के सारांश को शुरू करते हैं। आचार्य विनोबा भावे की पहचान एक सामाजिक कार्यकर्ता और समाज सुधारक के रूप में है। तो हम विनोबा भावे जी के व्यक्तिगत चरित्र को देखने का प्रयास करते हैं कि उनका व्यक्तिगत रूप कैसा है। इसमें हम देखते हैं कि वो एक सामाजिक कार्यकर्ता रहे हैं, साथ ही समाज सुधारक के रूप में उनकी पहचान हुई है। उन्होंने अपनी रचनाओं के द्वारा एक तरफ समाज में व्याप्त पुरातन परंपराओं का विरोध किया, वहीं आधुनिक समाज में घटते जीवन मूल्यों के प्रति भी घोर चिंता व्यक्त की। समाज में श्रम और श्रम करने वालों का महत्व किस कदर गिर रहा है, इस समस्या को ध्यान में रखते हुए विनोबा भावे ने श्रम की प्रतिष्ठा नामक निबंध लिखा। तो हमें यहाँ पता चलता है कि विनोबा भावे जी ने इस निबंध को क्यों लिखा है, क्योंकि वे समाज में इस बात को दिखलाना चाहते हैं कि किस तरीके से श्रम यानी कि मेहनत करने वाले तथा मेहनत करने वाले लोगों तथा उनकी मेहनत का महत्व गिरता जा रहा है, घटता जा रहा है। उसी को दर्शाने के लिए, उसी की तरफ लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए विनोबा भावे जी ने इस निबंध को लिखा है, जिसका नाम है श्रम की प्रतिष्ठा। प्रस्तुत निबंध में निबंधकार यानी कि आचार्य विनोबा भावे जी ने श्रम करने वाले मजदूरों और किसानों को धरती का आधार बताया। ध्यान रखिएगा, विनोबा भावे जी ने किसे धरती का आधार बताया है? श्रम करने वाले मजदूरों और किसानों को। इनके ही श्रम से जीवन और संसार के समस्त कार्य संपादित होते हैं। इस प्रकार देखिए, किसान जो है वो खेती करता है तो उससे अन्न उपजता है, उसी अन्न को खाकर सभी व्यक्ति अपने कार्य को कर पाते हैं। यदि किसान खेती ना करे, कृषि ना करे तो क्या होगा? भोजन मिलना मुश्किल होगा। तो संसार के जो सभी कार्य हैं वे इसी कार्य पर आधारित है।
इसके बगैर जीवन की राह में एक कदम बढ़ाना संभव नहीं। अतः श्रम के इन देवताओं की महत्ता निर्विवाद है। निर्विवाद का अर्थ है बिना किसी विवाद के, बिना किसी डाउट के हम ये मान सकते हैं कि श्रम करने वाले लोगों का महत्व सबसे अधिक है। लेकिन वर्तमान समय में, यानी कि आज के समय में, लोग श्रम और श्रमिकों को निम्न स्तर का समझने लगे हैं। जो व्यक्ति श्रम करते हैं यानी कि श्रमिक जन, उसे लोग छोटे स्तर का समझने लगे हैं। जो लोग मानसिक कार्य करते हैं यानी दिमागी कार्य करते हैं, जैसे कि पढ़ना लिखना या ऑफिस में बैठकर काम करना, वे अथवा व्यवसाय करते हैं यानी कि बिजनेस करते हैं, वे तो शारीरिक श्रम को महत्व देते ही नहीं है। ठीक है, लेखक के अनुसार सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि श्रम करने वाले मजदूरों व किसानों में भी श्रम के प्रति उदासीनता आ गई है। जो लोग दिमागी काम करते हैं यानी कि बुद्धिजीवी हैं, वे शारीरिक श्रम यानी कि शरीर से जो कार्य होता है, जैसे कि मजदूर या किसान लोग जो काम करते हैं, उस काम को वे महत्व नहीं देते। लेकिन आज के समय में मुश्किल ये है कि किसान या मजदूर भी अपने द्वारा जो काम करते हैं उसको वो महत्व नहीं देते हैं। उनके मन में उसके प्रति एक उदासीनता और एक खिन्नता का भाव आ गया है। वे श्रम को अपना धर्म और कर्म ना समझकर उसे एक लाचारी मानते हैं। वे समझते हैं कि हम लोग इस काबिल नहीं है, योग्य नहीं है, नहीं तो हम लोग भी क्या है, उस तरह का दिमागी कार्य, बुद्धिजीवियों वाला कार्य कर सकते हैं। ये हमारी लाचारी है, इसलिए हमको इस तरह का काम करना पड़ता है। और जैसे ही उनको मौका मिलता है वे श्रम से अपना पिंड छुड़ाते हैं। वे अपने बच्चों को शिक्षा दीक्षा देना चाहते हैं, लेकिन उद्देश्य ज्ञान अर्जन करना नहीं बल्कि अपने बच्चों को श्रम से मुक्त कराना है। तो जो श्रमिक जन होते हैं वे भी चाहते हैं कि उनके बच्चे पढ़े लिखे, लेकिन उनका उद्देश्य क्या होता है? उनका उद्देश्य ये होता है कि हमारे बच्चे पढ़ लिख कर कुछ अच्छा काम करें जिससे उनको बहुत ज़्यादा पैसे की प्राप्ति हो। वो इसलिए अपने बच्चों को नहीं पढ़ाना चाहते कि उन्हें भी किसी प्रकार का ज्ञान की प्राप्ति हो, उन्हें कुछ ज्ञान हो, ये उनका उद्देश्य नहीं होता है। उद्देश्य क्या होता है कि पैसे की प्राप्ति हो। जैसे श्रम कार्य कोई अछूत कार्य है। विनोबा भावे ने कई ऐतिहासिक, पौराणिक और तत्कालीन उदाहरणों के द्वारा श्रम के महत्व को रूपायित किया है। यानी विनोबा भावे जी ने कई उदाहरण देके यह बात बतलाया है कि श्रम करना, मेहनत करना कोई छोटा कार्य नहीं है, इसका बहुत अधिक महत्व है। और इस बात को वे राम के द्वारा बतलाते हैं कि राम के वनवास के समय जब सीता ने उनके साथ जाने की बात कही, उस वक्त कौशल्या ने कहा कि सीता से उन्होंने कोई भी श्रम का कार्य नहीं करवाया है, फिर वह वन में कैसे रहेंगी? कौशल्या के श्रम के प्रति अनादर भाव की निबंधकार ने आलोचना की है। तो जो माता कौशल्या है, जब राम वन वन गमन करने लगते हैं, जंगल में जाने लगते हैं और सीता भी उनके साथ जाने के लिए कहती है, तो माता कौशल्या मना करती है। वो कहती है कि मैंने सीता से कभी भी कोई मेहनत वाला काम नहीं कराया है, वहां जंगल में वो कैसे रहेगी। तो यहाँ पर निबंधकार जो है वो बताते हैं कि ये श्रम के प्रति एक अनादर का भाव है, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो वहीं पर कृष्ण के द्वारा धर्मराज के आयोजन यानी कि राजसूय यज्ञ, धर्मराज यानी युधिष्ठिर, युधिष्ठिर ने राजसूय यज्ञ का आयोजन किया था, उसमें कृष्ण ने क्या किया था, जूठे पत्तल उठाने एवं पोछा लगाने के काम को स्वयं स्वीकार के कार, कारण उनकी प्रशंसा की है। तो जो विनोबा भावे जी हैं, वहीं जहाँ वे कौशल्या की आलोचना करते हैं वहीं कृष्ण की तारीफ करते हैं, क्योंकि कृष्ण युधिष्ठिर के द्वारा किए गए राजसूय यज्ञ में जो श्रम वाला कार्य है यानी कि झूठे पत्तल उठाना, पोछा लगाना, उस काम को स्वीकार करते हैं। स्वयं इतने बड़े होकर भी इस छोटे से कार्य को स्वीकार करते हैं, तो इसके लिए उन्होंने उनकी प्रतिष्ठा की है। ठीक है, महात्मा गांधी मानसिक परिश्रम के साथ ही कुछ वक्त के लिए, अब यहाँ पर महात्मा गांधी का उदाहरण दिया जा रहा है कि महात्मा गांधी भी मानसिक परिश्रम यानी कि लोगों को आंदोलन में बुलाना, उनके साथ बैठना, आज़ादी के लिए बात विचार विमर्श करने के अलावा कुछ वक्त के लिए सूत काटने का शारीरिक श्रम भी करते थे, अतः वे भी श्रम को सबसे ऊपर मानते थे। तो लेखक ने यहाँ पर तीन लोगों का उदाहरण दिया है, एक कौशल्या, और वहां पर कौशल्या की उन्होंने आलोचना की है, वहीं कृष्ण और गांधी जी की वे तारीफ करते हैं कि वे दोनों भी शारीरिक श्रम करते थे। लेखक की मान्यता है कि मानव को दिमाग और शरीर दोनों मिले हैं, इसलिए दोनों का उपयोग करना चाहिए। अर्थात मनुष्य मानसिक और शारीरिक दोनों कामों में बराबर का योगदान देकर ही श्रम को उसका सम्मान दे सकता है। यानी मनुष्य को दिमागी कार्य करने के साथ साथ शारीरिक श्रम भी करते रहना चाहिए, तभी दोनों का महत्व भी बना रहेगा और दोनों का योगदान समाज में बराबर बना रहेगा। इसके साथ ही उनकी मान्यता है कि हर तरह के श्रम का बराबर मूल्य होना चाहिए, इसी से श्रम की प्रतिष्ठा कायम रखी जा सकती है। तो जैसा कि मैंने बताया कि श्रम का श्रम का बराबर मूल्य होना चाहिए, हर तरह के कार्य का मूल्य बराबर होना चाहिए, महत्व बराबर होना चाहिए, तभी जो है वो श्रम की प्रतिष्ठा बनाई रखी जा सकती है। तो लेखक ने यहाँ पर विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से बतलाया है कि श्रम का अपना ही महत्व है और समाज में दिमागी कार्य और शरीर से किए जाने वाले कार्य का अपना अपना महत्व है, दोनों को सम्मान मिलना चाहिए। ठीक है, आइए अब हम इस पाठ से संबंधित जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है उसे देखते हैं। बहुविकल्पी प्रश्न जो है उसे हम लोग देखते हैं।
तो सही विकल्पों को चुनकर सही का चिन्ह लगाएं। पहला प्रश्न देखते हैं, श्रम की प्रतिष्ठा किसने लिखा है? तो इसका उत्तर तो आपको पता ही है कि श्रम की प्रतिष्ठा नामक निबंध आचार्य विनोबा भावे जी ने लिखा है। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखिए, श्रम की प्रतिष्ठा किस विधा की रचना है? तो ये कहानी तो है नहीं, कविता भी नहीं है, एकांकी भी नहीं है। ये क्या है? श्रम की प्रतिष्ठा किस विधा की रचना है? निबंध की, जिसका हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि क्यों विनोबा भावे जी ने श्रम की प्रतिष्ठा नामक निबंध को लिखा है। विनोबा भावे ने शेषनाग किसे माना है? ठीक है, तीसरा जो हमारा प्रश्न है कि विनोबा भावे ने शेषनाग किसे माना है? के विकल्प को देखिए, पहला ज्ञानी को, दूसरा गुरु को, तीसरा श्रमिक को और चौथा वैद्य को। तो इस निबंध में आचार्य विनोबा भावे जी ने शेषनाग श्रमिकों को माना है। ठीक है, क्योंकि श्रमिक ही वो है जिन्होंने पूरे पृथ्वी का भार अपने मस्तक पे उठाए हुए हैं, इसलिए इसका सही उत्तर होगा श्रमिकों को। चौथे नंबर प्रश्न को देखते हैं, जो शख्स पसीने से रोटी कमाता है वह हो जाता है। विकल्प देखिए, वीर पुरुष, धर्म पुरुष, कायर पुरुष, महापुरुष। तो विनोबा भावे जी के अनुसार जो शख्स पसीने से रोटी कमाता है यानी मेहनत करता है, परिश्रमी हो होता है, वह व्यक्ति क्या होता है? धर्म पुरुष होता है, क्योंकि वह अपने कार्यों के प्रति कर्तव्यनिष्ठ होता है। इसीलिए इसका सही उत्तर जो है वो ख, धर्म पुरुष होगा। ठीक है, पांचवा नंबर प्रश्न देखते हैं, थका मांदा शरीर क्या चाहता है? अगर थक गए हैं तो आप क्या चाहेंगे? जाहिर सी बात है आप थक गए हैं तो आराम करना चाहेंगे, है ना। तो के विकल्प में पहला है दौड़ भाग, कोलाहल, आराम और अशांति। तो इसका सही उत्तर है ख, थका मांदा शरीर आराम करना चाहता है। छह नंबर प्रश्न देखते हैं, कैसे लोगों को जीवन में ज्यादा पाप दिखता है? विकल्प देखते हैं, फुर्सती, कायर, निबंध, श्रमिक। तो देखिए, उन्हीं व्यक्तियों को जीवन में ज्यादा पाप दिखेगा जो जिनके पास खाली समय पड़ा है, क्योंकि कहते हैं ना, खाली समय ही जो है वो, खाली दिमाग जो है वो शैतान का घर होता है। तो जब आपके पास खाली समय होगा तभी आप सबकी आलोचना कर पाएंगे, इधर अच्छा हो रहा है, उधर गलत हो रहा है, इधर खराब हो रहा है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है क। कैसे लोगों को जीवन में ज्यादा पाप दिखता है? फुर्सती लोगों को, जिनके पास ज्यादा समय है वे ज्यादा पाप देख पाते हैं। ठीक है, सातवां नंबर देखते हैं, दिमागी काम करने वाले लोग मजदूरों को क्या समझते हैं? विकल्प देखिए, क निम्न, ख उच्च, ग बराबर, इनमें से कोई नहीं। देखिए, दिमागी काम करने वाले, हम लोगों ने निबंध के सारांश में पढ़ा है कि दिमागी काम करने वाले लोग मजदूरों को क्या समझते हैं? निम्न कोटि का समझते हैं। आठवें नंबर प्रश्न को देखते हैं।
महात्मा गांधी समय निकालकर क्या करते थे? क, खेती, ख, मजदूरी, ग, अध्यापन और घ, सूत काटने का काम। तो हमने पढ़ा ना कि महात्मा गांधी जी दिमागी कार्य करने के साथ साथ कुछ समय निकालकर सूत काटने का जो शारीरिक श्रम है वो भी करते थे। तो इसका सही उत्तर है ख। नौ नंबर प्रश्न, आज समाज में किसकी प्रतिष्ठा नहीं है? तो हमने इस पाठ में पढ़ा ही है कि आज के समाज में श्रम की प्रतिष्ठा नहीं रह गई। ठीक है, आगे के प्रश्नों को देखते हैं। दिमागी काम के मुकाबले आज श्रम का मूल्य आंका जाता है। कम, अधिक, बराबर, इनमें से कोई नहीं। तो आज दिमागी काम के मुकाबले श्रम के महत्व को क्या आंका जाता है? कम आंका जाता है, है ना, छोटा समझा जाता है, जो कि गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। ग्यारहवां नंबर प्रश्न देखिए, आचार्य विनोबा भावे का मूल जीवन दर्शन क्या है? यानी वे किस सिद्धांत को मानकर चलते हैं? ज्ञानोदय, श्रमोदय, प्राणोदय, सर्वोदय। तो इसका सही उत्तर है ख, सर्वोदय। ठीक है, आचार्य विनोबा भावे जी का मूल सिद्धांत यही है कि वो सर्वोदय में विश्वास रखते हैं, सबका उदय हो, सबका विकास हो। ठीक है, तो यहाँ पर सही उत्तर है घ। आखिरी प्रश्न हमारा बारह नंबर का जो है वो हम देखते हैं कि विनोबा भावे को विनोबा नाम किसने दिया था? ठीक है, तो इसका सही उत्तर जो है वो आप भी बता सकते हैं अगर आपने थोड़ा सा पाठ को पढ़ा हो कि विनोबा भावे जी को विनोबा नाम किसने दिया है। तो इसका जो विकल्प है वो आप देखिए, इसका जो विकल्प है वो है पहला महात्मा गांधी, दूसरा जवाहरलाल नेहरू, तीसरा स्वामी विवेकानंद और चौथा दयानंद सरस्वती। तो विनोबा भावे को विनोबा नाम क्यों दिया गया था? क्योंकि महात्मा गांधी के ऊपर उनका बहुत ही प्रभाव था और महात्मा गांधी जी उन्हें बहुत मानते थे। उनके आचार व्यवहार को देखकर महात्मा गांधी जी ने उन्हें विनोबा नाम दिया था। ठीक है, तो यहाँ पर इस पाठ से संबंधित जो बहुविकल्पी प्रश्न है वे समाप्त हो रहे हैं। के बाद वाली वीडियो में हम लोग इसी पाठ से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न और भाषा बोध करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद।